तो आज निफ्टी में मेरे इंडिकेटर ने दो सिग्नल दिए थे। पहला सिग्नल जो मैंने खुद इंडिकेटर बनाया उससे वन फोर्टी थ्री रुपये पे हमें बाय का सिग्नल मिला था और 193 पे हमें प्रॉफिट हो गया था। लगभग अगर, अगर आप टॉप तक भी नहीं देखेंगे, यहाँ तक भी देखेंगे तो भी हमें पचास रुपये का मूव ईजिली कैप्चर कर लिया था उन्नीस हज़ार के कॉल में। बट आज हमने पुट में भी पैसा बनाया है। अगर आप पुट का भी चार्ट देखेंगे यहाँ पर, तो पुट का आप चार्ट देखिए 86 पे लगभग हमें क्या मिला था, एक बाय का ट्रेड मिला था पुट ऑप्शन में, और इसने जो हाई मारा था लगभग 116 का मारा था। बीस रुपये का मूव यहाँ पे कैप्चर कर रहा था। ओवरऑल सत्तर रुपये का ईजिली मूव कैप्चर हो रहा था। और दोनों आप सिग्नल देखिए, यहाँ पे आप मेरा निफ्टी का सिग्नल देख सकते हैं और यहाँ पे आपको दोनों ट्रेड दिख रहे होंगे जो मेरे इंडिकेटर ने दिए हैं। अब इन दोनों सिग्नल को तो हम वीडियो में आगे डिटेल में समझेंगे ही, और एक और स्पेशल ट्रेड भी आपको बताने वाला हूँ, इसमें और इंसेन प्रॉफिट था। पर उससे पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए। मेरा नाम ajay raipuria है, मैं national institute of stock market द्वारा सर्टिफाइड ट्रेडर हूँ। इसी के साथ साथ मुझे शेयर मार्केट का साढ़े चार साल का एक्सपीरियंस है। मैंने अपना इस एक्सपीरियंस और नॉलेज का यूज़ करके ये इंडिकेटर बनाया है जिससे मैं ट्रेडिंग करता हूँ, और साथ ही साथ एक कोर्स भी बनाया है जहाँ से मैं उम्मीद करता हूँ कि जो बिगनर लेवल है वो भी ट्रेडिंग सीख सके। अगर आप सभी लोग इंडिकेटर परचेस करते हैं तो आपको क्या-क्या मिलता है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको मेरे दो इंडिकेटर मिलेंगे जो आपने वीडियो में देखा। पर्सनली मैं खुद इन्हें ट्रेडिंग में यूज़ करता हूँ। दोनों इंडिकेटर आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेंगे और इंडिकेटर हर महीने अपडेट होता है, आपको अपडेट भी लाइफ टाइम तक मिलेगा विदाउट एनी एडिशनल कॉस्ट। जो इंडिकेटर है, अब आप सोच रहे होंगे उन्हें यूज़ कैसे करना है, तो यूज़ करने के लिए आपको पूरी वीडियो ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जाएगी विदाउट एनी कॉस्ट। आपको वीडियो ट्रेनिंग में सिखाया जाएगा इंडिकेटर को यूज़ कैसे करना है। और ये जो इंडिकेटर है मेरा फ्री सॉफ्टवेयर पे चलता है, आपको कोई भी पेड सॉफ्टवेयर नहीं खरीदना होगा इंडिकेटर यूज़ करने के लिए। मेरे इंडिकेटर को आप stocks में, निफ्टी में, बैंक निफ्टी में, कमोडिटी में, फॉरेक्स में और क्रिप्टो में हर जगह पे यूज़ कर सकते हैं। इंडिकेटर की अभी जो प्राइस है वो two four nine nine rupees चल रही होगी। अब आपको पेमेंट कैसे करना है मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, पर उससे पहले मैं आपको यह बताना चाहूँगा जितने भी यूज़र्स हैं जिन्हें ट्रेडिंग का टी भी नहीं आता वो मेरे ट्रेडिंग कोर्स को परचेस कर सकते हैं। कोर्स की भी प्राइस मैंने two four nine nine rupees रखी है। कोर्स भी आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेगा। कोर्स में आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक ट्रेडिंग सिखाई जाएगी, candle stick, chart pattern, price action, ये सारी चीज़ें सिखाई जाएगी। तो अगर आपको ट्रेडिंग का टी भी नहीं आता तो आप पहले कोर्स लीजिए, तो आप मेरी तरह प्रोफेशनल ट्रेडर बन जाएंगे। उसके बाद अगर आप इंडिकेटर को यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट होगा, क्योंकि जिस लेवल की मैं ट्रेडिंग सिखाऊंगा उस लेवल की कोई नहीं सिखाएगा। ये जो प्राइस मैंने टू फोर नाइन नाइन रखा है, मैं एक आपके लिए कॉम्बो ऑफर लाया हूँ जहाँ आपको मैं इंडिकेटर प्लस कोर्स दोनों दूंगा। अभी इसकी प्राइस मैंने फोर थाउजेंड करा। अगर आप अलग-अलग खरीदते हैं इंडिकेटर और कोर्स तो आपको फाइव थाउजेंड का पड़ेगा। यहाँ आपको दोनों चार हज़ार के अंदर पड़ जाएगा। और जितने भी मेरे यूजर्स हैं जो प्रॉफिट करते हैं मेरी तरह, वो इस कॉम्बो प्लान को लेते हैं, क्योंकि यहाँ मैं आपको ट्रेडिंग भी सिखाता हूँ और इंडिकेटर भी प्रोवाइड करता हूँ, तो आप बहुत ही एडवांस लेवल के ट्रेडर बन जाते हैं। तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि अगर आप मेरी तरह प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो आप इस कॉम्बो प्लान को लीजिए, आपको ऑफर भी मिलेगा तो थोड़ा सस्ता भी पड़ जाएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप परचेस कैसे कर सकते हैं। तीनों को परचेस करने का मेथड सेम है। यह जो मेरा नंबर दिख रहा है आपको, यह मेरा नंबर फ़ोन पे पे है, पेटीएम पे है और गूगल पे पे है। आप क्या कर सकते हैं, आप इस नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं जो भी प्लान आपको परचेस करना हो। तो आप फ़ोन पे, पेटीएम या गूगल पे का यूज़ कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, इस नंबर पर पेमेंट कर देंगे इन मेथड का यूज़ करके। और ये जो पेमेंट है, पेमेंट का स्क्रीनशॉट आप मुझे व्हाट्सअप पे भेजेंगे। यही नंबर मेरा व्हाट्सअप पे। जैसे ही आप पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो जो भी आपने प्लान परचेस करा होगा, कॉम्बो प्लान, ट्रेडिंग कोर्स या इंडिकेटर, मैं आपको वो प्रोवाइड कर दूंगा विद इन वन मिनट। तो आप ओवरऑल बहुत अच्छे ट्रेडर बन सकते हैं। और प्लीज़ आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिए, कॉल मत कीजिए। अब चलिए सबसे पहले आज हम ट्रेड्स पे चलते हैं और उसके बाद हम कवर करेंगे कि निफ्टी का एनालिसिस जो मैंने बताया था वो सही कैसे हुआ, है ना। आप पुराना वाला वीडियो देखेंगे वहाँ से आप समझ जाएंगे, जहाँ से हमने बाय का ट्रेड लिया था वहाँ से मार्केट बुलिश हुआ। बट सबसे पहले हम क्या चलते हैं, निफ्टी पे आ जाते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ निफ्टी का चार्ट लगा देते हैं। आज सबसे पहले आप देखिएगा निफ्टी में आज क्या हुआ, पहली एक रेड कैंडल बनी। रेड कैंडल बनने के बाद आप इजीली देख सकते हैं, नॉर्मली लोगों ने क्या करा होगा, लोगों ने यहाँ पर एंट्री ली होगी, जहाँ पे हमने एंट्री ली ज़्यादातर लोगों ने भी वहाँ पे एंट्री ले ली होगी, पर उन्होंने जो स्टॉप लॉस है वो इस कैंडल के हाई पे रखा होगा और हमने जो स्टॉप लॉस है अपना इंडिकेटर का यूज़ करके यहाँ पे करा होगा। वैसे बहुत सारे लोगों को तो क्या हुआ होगा, ट्रेड मिला भी नहीं होगा क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कब बाय और कब सेल करना। बट इंडिकेटर से हमें क्या हेल्प हुई, अगर आपको एंट्री मिल भी जाती, नॉर्मल ट्रेडर को यहाँ पर एंट्री मिलती और टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से आप स्टॉप लॉस कैंडल के हाई पे रखते हैं। बट हम थोड़ा एडवांस ट्रेडिंग करते हैं, जहां मैंने अपने कुछ और रूल्स को ऐड करा है इस इंडिकेटर को बनाने में, जो पर्सनली मैं खुद ट्रेड करता था। इसलिए मैंने यहाँ पे एक ये जो ऑरेंज वाली लाइन है यहाँ पे एसएल रखा। अब इसका फ़ायदा क्या हुआ, अगर आप यहाँ से यहाँ बॉटम तक का देखेंगे तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने अगर दो हज़ार रुपये का रिस्क लिया है तो मुझे जो प्रॉफिट होगा वो नौ हज़ार का होगा, क्योंकि रिस्क टू रिवॉर्ड के अकॉर्डिंग क्या है, जितना मैं रिस्क ले रहा हूँ उसके अगेंस्ट में मुझे प्रॉफिट कितना मिला है। जैसे रिस्क फ्री रिटर्न तो कहीं भी कहीं पे भी नहीं मिल सकता था, तो अगर मैं मैक्सिमम साढ़े चार गुना का प्रॉफिट मतलब दो हज़ार के रिस्क पे नौ हज़ार का प्रॉफिट बना सकता था। बट अगर आपने यही एसएल इसकी जगह टॉप पे रखा होता तो क्या होता, अब आप यहाँ पर देखिए, अगर आपने जो एसएल है वो यहाँ पर रखा होता है ना, तो यहाँ पे क्या होता, आपको प्रॉफिट तो नौ हज़ार का ही होता, प्रॉफिट होता, क्योंकि मेरी भी एंट्री यही है और आपकी भी एंट्री यही है, ऐसा हाइपोथेटिकल मान रहे हैं अगर आपको यहाँ पर एंट्री लेना आ गई तो। बट अब इसमें क्या होगा, मेरे दो हज़ार के रिस्क पे नौ हज़ार का प्रॉफिट ही हो रहा था, बट आपको क्या होगा, आपको यहाँ पर जो रिस्क है आपका बढ़ जाएगा क्योंकि आपका स्टॉप लॉस बड़ा हो गया। यहाँ पे क्या हो जाएगा, लगभग जो आपका रिस्क है, अगर आपको नौ हज़ार का प्रॉफिट होगा ना यहाँ पर, क्योंकि प्रॉफिट तो आपको भी होगा बट उसके अगेंस्ट में आपको जो रिस्क लेना पड़ेगा लगभग आपको साढ़े चार हज़ार रुपये का रिस्क लेना पड़ेगा तो आपको इतना प्रॉफिट होगा, और हमें सिर्फ दो हज़ार का। तो रिस्क टू रिवॉर्ड का ये फ़ायदा होता है, आप जितना स्टॉप लॉस छोटा रख सकते हैं उतना प्रॉफिट होगा। बट स्टॉप लॉस छोटा रखने का ये भी मतलब नहीं, अब मैं स्टॉप लॉस छोटा रखने के चक्कर में यहाँ पे रख दूँ तो, तो अगली कैंडल ही मेरा स्टॉप लॉस हिट कर देगी। उसमें हम थोड़ा कैलकुलेशन करते हैं, गेंस लेवल का यूज़ करते हैं, प्राइस एक्शन का यूज़ करते हैं, जिससे ये ऑरेंज लाइन है ये ड्रॉ हुई थी, इसलिए हमने अपना स्टॉप लॉस यहाँ रखा, जो टेक्निकली करेक्ट है। अभी आप लाइन में देख के नहीं समझ पाएंगे, बट ये मैंने जब इंडिकेटर की कैलकुलेशन करी थी तब बनाया। अब इसके बाद यहाँ से यहाँ तक हमने प्रॉफिट बना लिया, पर मैं ये चाहता हूँ कि सबसे अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड क्या होता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब इतना बड़ा लेना तो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट वाली बात है, बट जितना मैंने रिस्क लिया अगर मैं उससे डबल भी प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ, अगर मेरा एक ट्रेड में रिस्क दो हज़ार का है और उसके अगेंस्ट अगर मैं चार हज़ार का भी प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ तो ये भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इससे क्या होगा, अगर मेरी एक्यूरेसी फिफ्टी परसेंट है तो भी मैं इन द एंड प्रॉफिट में ही जाऊँगा, क्योंकि हर ट्रेड में मैं डबल प्रॉफिट बुक कर रहा हूँ। अब यहाँ से यहाँ हमने तो मैक्सिमम प्रॉफिट बना लिया। अब आप फिर से देखिए, तो अब चलिए मैं आपको सेकंड ट्रेड बताना चाहता हूँ। तो आपको पता ही हम कैंडल की क्लोजिंग पे एंट्री लेते हैं और लो पे से लेते हैं। अब जब हम बाय का ट्रेड कैसे लेते हैं कि हमारा इंडिकेटर बाय का सिग्नल देना चाहिए, बाय का सिग्नल हमें यहाँ मिल चुका था, पर यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ये बैंड का कलर बाइंग के सिग्नल पे ग्रीन होना चाहिए। ग्रीन भी इस कैंडल पर हो गया, पर जो लास्ट रूल था वो ऑरेंज लाइन के ऊपर क्लोजिंग होनी चाहिए। अब ये मैंने रूल बना है, अगर कोई मेरा यूज़र आता है ना तो उसे मैं ये ट्रेड करना भी सिखाता हूँ, इसीलिए मैं इंडिकेटर के साथ वीडियो प्रोवाइड करता हूँ, क्योंकि उन्हें पता नहीं होता है ट्रेड कैसे करना, तो ये सभी भी मैं सिखाता हूँ इंडिकेटर के साथ। तो हम ट्रेड कैसे लेते हैं, इस कैंडल की क्लोजिंग पे ट्रेड लेंगे, ऑरेंज लाइन पे एसएल रखेंगे। अब एक कॉन्सेप्ट होता है stop loss trailing. Stop loss trailing आपको आनी चाहिए अगर आपको एक लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है। अब कैसे, जैसे हमने यहाँ पर एंट्री ली और यहाँ पे एसएल लगा। अब जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट रूल है वो क्या है, अगर जितना हमने जितना मैंने रिस्क लिया है, जैसे मान लीजिए मैंने इस ट्रेड में अगर एक हज़ार का रिस्क लिया है और जैसे ही मुझे यहाँ पे एक हज़ार का प्रॉफिट हिट होने लगेगा, एक हज़ार का प्रॉफिट आप देख सकते हैं नेक्स्ट कैंडल पर यहाँ पे हिट होने लगेगा, तो मेरा ये जो स्टॉप लॉस यहाँ पे, अगर मेरा ये जो एक हज़ार का रिस्क है, मैं इसे मूव करके क्या कर दूंगा, अपनी एंट्री प्राइस पे कर दूंगा, ताकि अगर यहाँ से अगर मेरा प्रॉफिट नहीं भी होता है, मार्केट रिवर्स भी कर जाता है, तो मेरा लॉस नहीं होना चाहिए। तो हम एक गुना पे क्या कर देते हैं, थोड़ा सा अपना स्टॉप लॉस को मूव कर देते हैं, है ना। तो यहाँ पे हमने स्टॉप लॉस को मूव कर दिया और उसके बाद आप देख सकते हैं इसने लगभग हाई डेढ़ गुना का मारा है। डेढ़ गुना पे हम क्या करते हैं, जितना हमने रिस्क लिया है उससे हाफ क्वांटिटी, जैसे मान लीजिए मैंने दस लोट लिए हैं तो जितना मेरा रिस्क था, मान लीजिए मेरा इस ट्रेड में दस हज़ार का रिस्क है, जैसे ही पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट दिखाने लगेगा तो मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे रहेगा और मैं फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी रिड्यूस कर दूंगा। तो ये जो मेरा सेकंड ट्रेड था ये यहाँ से यहाँ तक भी हमको प्रॉफिट देके जाता। ऐसे आपको स्टॉप लॉस कैलकुलेट करना है। इसके बाद फिर से हमें एक और ट्रेड मिला, फिर डेढ़ गुना के बाद मार्केट रिवर्स आ गया तो हम यहाँ पर फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट पे निकल गए। अब इसके बाद आप यहाँ पर देखिए फिर से मार्केट नीचे गया और फिर से इसने इस ऑरेंज लाइन के नीचे क्लोजिंग दी। एक दिन में तीन ट्रेड से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। अब कंडीशन तो आपको पता ही है, ग्रीन कलर की कैंडल है ऑरेंज लाइन के ऊपर, तो इस कैंडल की क्लोजिंग पे एंट्री ऑरेंज लाइन पे आपको एसएल मिला और यहाँ से आप देख सकते हैं इस कैंडल ने हाई कितना मारा, तो आपको बताता हूँ। यहाँ से आप देखिए, यहाँ से मार्केट अपसाइड में मूव गया और अच्छा खासा हमें लगभग यहाँ तक का प्रॉफिट देखेगा। अगर मैं मैक्सिमम प्रॉफिट बुक करता तो रिस्क से सिक्स पॉइंट इलेवन टाइम्स, दो हज़ार के रिस्क से मैं बारह हज़ार का भी प्रॉफिट बुक कर सकता था, बट ये इतना पॉसिबल नहीं है। अब पॉसिबल कितना है वो मैं आपको बताता हूँ।
मार्केट का स्ट्रक्चर देखेगा, up down side, up down side, और फिर ये अप गया और फिर ये यहाँ से डाउन साइड गया। तो इस मूव तक हम कैप्चर कर सकते थे, क्योंकि मैं ज़्यादातर क्या करता हूँ, थ्री स्टेप फॉर्मेशन को फॉलो करता हूँ। तो ये जो थर्ड स्टेप थी यहाँ कंप्लीट हुआ, तो हम यहाँ तक प्रॉफिट ईजिली बुक कर सकते थे। अब यहाँ तक का जो प्रॉफिट है वो कितना होता, अगर आप इसे थोड़ा सा डाउन साइड मूव करेंगे तो अगर मेरा दो हज़ार का रिस्क होता तो मैं पाँच हज़ार का प्रॉफिट ईजिली यहाँ पर बना सकता था। तो ऐसे हमें आज बहुत ज़्यादा सिग्नल मिल गए। बट कुछ लोग होते हैं जो क्या करते हैं, stocks में ट्रेड करना पसंद करते हैं, क्योंकि उन्हें ऑप्शंस थोड़े रिस्की लगते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आज हमें जो stocks में ट्रेड मिला, ये ऑटो एक्सेल स्टॉक है, इसमें हमें ट्रेड मिला। और यहाँ अगर आप मैक्सिमम प्रॉफिट देखते हैं मेरा, अगर मैं मैक्सिमम प्रॉफिट बुक कर पाता तो रिस्क से साढ़े चार गुना कर पाता, मतलब वही दो हज़ार के रिस्क पे नौ हज़ार का प्रॉफिट। और ये आप देख रहे हैं कि कैश के स्टॉक में हो रहा है, जबकि कैश में आपको पता है ये प्रॉफिट बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। बट ये स्टॉक को कैसे सिलेक्ट करा, सबसे पहले मैं आपको वो बताता हूँ। आपको पता होगा कि आज जब मार्केट ओपन हुआ था तो हल्का सा बुलिश ओपन हुआ था। अब बुलिश मार्केट जब ओपन हुआ था प्री मार्केट में, तो यहाँ से आपको समझ जाना चाहिए बाय का ट्रेड लेना है। तो बाय का ट्रेड लेना है, हमें कैसे पता चला, नौ पंद्रह पे जब मार्केट प्री ओपन हुआ तो मार्केट क्या था, बुलिश मार्केट था। बुलिश मार्केट में बाय का ट्रेड लेंगे तो अच्छा प्रॉफिट होगा। अब यहाँ पे आप हीट मैप देख सकते हैं। ये हीट मैप को यूज़ करना भी मैं सिखाता हूँ, क्योंकि इससे हमें स्टॉक सिलेक्शन में बहुत मदद मिलती है। हीट मैप इंडिकेटर के साथ काम करता है। यहाँ पे आप हमारा स्टॉक देखिए, ऑटो एक्सेल है। ऑटो एक्सेल के सामने आपको ओ एल दिख रहा है, जैसे इंटेलेक्ट के सामने दिख रहा होगा। बट इंटेलेक्ट में जब हम एंट्री लेने वाले थे तो मोमेंटम हो गया था, इसलिए नहीं लिया, इसलिए हमने ऑटो एक्सेल में करा। ये देखिए टाइम के साथ अपडेट भी हो रहा, पहले यहाँ था अब यहाँ आ गया। ओ एल का मतलब क्या होता है, ओ एल का मतलब होता है ओपन लो। इसका क्या मतलब होता है, मार्केट जहाँ से खुला वहीं से बढ़ने लगा। ऐसे शेयर बाइंग के लिए बहुत अच्छे होते हैं और कुछ और भी एडवांस रूल होते हैं जो मैंने कोर्स तक सीमित रखे और कुछ आपको भी बताने की कोशिश करी ताकि आपका भी कुछ फ़ायदा हो सके। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ऑटो एक्सेल ने परफॉर्म कैसा करा। ये आप ऑटो एक्सेल की डे की फर्स्ट कैंडल देख सकते हैं। कैंडल में आपको लोअर साइड वीक नहीं दिख रही क्योंकि जहाँ से मार्केट खुला वहीं से बढ़ने लगा, इसलिए हमने इस कैंडल की क्लोजिंग पे एंट्री करी। ऑरेंज लाइन और कैंडल का लो सेम जगह था, इसलिए हमने यहाँ पे ऐसे रखा। अब आप देखिए, आप अगर टॉप तक जाते, अगर आप मैक्सिमम प्रॉफिट बुक कर पाते, जैसे मैं मैक्सिमम प्रॉफिट बुक करना पॉसिबल नहीं, अगर मैं कर पाता तो रिस्क से पाँच गुना का रिटर्न मिला, बट मैक्सिमम प्रॉफिट पे मुझे जाना ही नहीं। अगर मैंने दो हज़ार का रिस्क लिया और यहाँ पर अगर मुझे दो हज़ार के रिस्क पे छः हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, जो लगभग मुझे यहीं पे हो जाता लगभग दस बीस पे, तो यह भी मेरे लिए सफिशिएंट है और मैं इतना ही टारगेट करता हूँ। रिस्क से दो तीन गुना प्रॉफिट बनाना बहुत अच्छी बात होती है। तो यहाँ पे हमें ऐसे दोनों ट्रेड है मिल जाते और मार्केट अच्छा काम करता। और आप ऑलरेडी निफ्टी देख ही सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि आपका पोर्टफोलियो ग्रीन में होने लगेगा और वहीं से निफ्टी ने हमारी बात सुनी है और मार्केट बुलिश जाने लगा। थोड़ा हम टाइम फ्रेम बड़ी कर देते हैं ताकि आपको और समझा सकूँ। अब आप यहाँ पर देखिए, आज जो कैंडल है, आज कैंडल थोड़ी बुलिश बन रही है। इस कैंडल को क्या कहते हैं, हैमर कैंडल कहते हैं। अब इस कैंडल को ट्रेड कैसे किया जाता है थोड़ा सा आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ कि कल हम कैसे इस पर ट्रेड बना सकते हैं और यहाँ मार्केट में क्या हो सकता है। पहले मैं आपको यह बता देता हूँ मार्केट में क्या हो सकता है। मार्केट यहाँ से क्या कर सकता है, थोड़ा अप जाएगा। अब लोगों को लग रहा होगा कि यहाँ से डायरेक्ट अप जाएगा और इस लेवल तक चले जाएगा, ऐसा भी नहीं होगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा उन्नीस हज़ार चार सौ पे, बट उससे पहले ही क्या होना चाहिए, परफेक्ट मार्केट में क्या होना चाहिए और आइडियल कंडीशन क्या होनी चाहिए। यहाँ से मार्केट थोड़ा अप जाएगा और फिर रिट्रेसमेंट लेगा और फिर अप जाएगा और फिर ये इस लेवल पर आएगा, इस लेवल से ये रिट्रेसमेंट लेगा और यहाँ पे ये टाइम बिताएगा। और आप देख सकते हैं टाइम फ्रेम वन डे की है, तो लगभग ये थोड़े दिनों तक यही चलेगा और फिर ये यहाँ से अपसाइड जा सकता है। अब कल कैसे ट्रेड बन सकता है, कल मार्केट बुलिश कैसे हो सकता है और उस पर ट्रेड कैसे बन सकता है, ये अभी हम टाइम फ्रेम 15 मिनट पे आ जाते हैं और यहाँ से हम थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं। आज डे का हाई ये चल रहा है, अगर मार्केट थोड़ा डाउन साइड आके यहाँ पर बंद हो जाता है, इस लेवल पर उन्नीस हज़ार अस्सी के लेवल पर बंद हो जाता है और फिर मार्केट कल इस हाई के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल जैसे ही क्लोजिंग देगी तो यहाँ से मार्केट बुलिश हो सकता है, क्योंकि ये जो हैमर कैंडल है, हैमर कैंडल का जो फॉर्मेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे आपको मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा हमें वन डे पे आना होगा क्योंकि जो हैमर है वो हमारी वन डे पे बन रही है, ये हमारी वन डे पे हैमर बनी। अब इसका टेक्निकल एनालिसिस क्या कहता है, अगर कोई भी कैंडल इसका हाई ब्रेक करती है तो यहाँ से मार्केट बुलिश हो सकता है, बट यहाँ से मार्केट ये भी हो सकता है कि यहाँ एक दो दिन यहीं पे बिता दे और फिर वापस बुलिश चले जाए। तो अभी मार्केट के साइडवेज होने के ज़्यादा चांसेस है एज़ कंपेयर टू अपसाइड और डाउन साइड। तो अगर आप फ्यूचर्स में पोजीशन बना के बैठे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमारा फ्यूचर्स में एक लोट में हमारी पोजीशन थी, अभी 6000 का लॉस चल रहा है, बट ये हमारी पोजीशन आपको पता ही है कि हमने उन्नीस हज़ार तीन सौ छब्बीस पर बनाई थी निफ्टी का फ्यूचर्स बाय करके और उन्नीस हज़ार दो सौ का है। तो ये एक ही दो दिन में प्रॉफिट में आ जाएगी और उसके बाद हमें यहाँ पर 200 से 300 पॉइंट का मोमेंटम कैप्चर हो जाएगा निफ्टी में, क्योंकि निफ्टी में हमें प्रॉब्लम ही नहीं है। और फ्यूचर्स में क्यों बाय करता हूँ, अभी आप सोच रहे होंगे कि सर आपने फ्यूचर्स क्यों बाय करा, क्योंकि उसमें जो थीटा डीके है ना, थीटा डीके कम होता है तो हमें प्रॉब्लम नहीं आती, इसलिए हमने फ्यूचर्स में बाय करा। और अभी आप यहाँ पर देखेंगे मेरे अकाउंट्स में आके कि मैंने लगभग नौ लाख बावन हज़ार रुपये की पोजीशन निकाल रखी है, क्योंकि मैं फ्यूचर्स में कुछ पोजीशन बनाने वाला हूँ, क्योंकि हमारा पोर्टफोलियो थोड़ा गिर गया था। तो अब हम एवरेजिंग करेंगे किस में, फ्यूचर्स में, ताकि हम उसे जल्दी से रिकवर कर सके और अपना पोर्टफोलियो में न्यू पोजीशंस क्रिएट कर सके। तो न्यू पोजीशन भी कल क्रिएट करेंगे, वो भी आपको बताई जाएगी। आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।